नमस्कार, मैं हूं पुण्य प्रसून वाजपेयी। मोदी पहली परीक्षा में पास, ये सवाल इसलिए क्योंकि देश के प्रधानमंत्री हैं, लेकिन राज्यों में चुनाव हो रहे थे तो खाक छान नहीं रहे थे, बल्कि लगातार चुनाव प्रचार के जरिए एक संदेश दिया जा रहा था कि दरअसल जादुई आंकड़ा छूने की कुव्वत बीजेपी में है तो अगुवाई करते हुए नरेंद्र मोदी है। शायद इसीलिए ये पहली परीक्षा थी। ये परीक्षा राज्यों की थी, लेकिन मोदी इसमें कूद पड़े और जो एग्जिट पोल ने दिखलाया वो महाराष्ट्र हो या Haryana, दोनों जगहों पर बीजेपी ना सिर्फ सबसे आगे बल्कि Haryana में अपने बूते सरकार बनाने की स्थिति में और महाराष्ट्र में बहुमत के आंकड़े से चंद कदम पीछे।
इंतजार की घड़ियां खत्म हुई। महाराष्ट्र से Haryana तक चुनाव सही सलामत संपन्न हो गए। अब इंतजार उन नतीजों का है जिससे तय होगा कि लोकसभा चुनाव वाला मोदी जादू बरकरार है या ढल गया। नतीजे आने तो बाकी हैं, लेकिन एग्जिट पोल से जो झांकी मिल रही है वो बता रही है कि मोदी की जय जय है।
इस चुनाव में बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेना स्पष्ट बताता है कि वो मौजूदा सरकार को, जो राज्य की सरकार है, उससे हट करके जो रुझान देखने को मिला है वह भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में।
इंडिया टुडे ग्रुप सिसेरो की एग्जिट पोल के नतीजे बता रहे हैं कि महाराष्ट्र में बहुमत ना सही, लेकिन सबसे बड़े राजनीतिक दल के रूप में बीजेपी का उभरना मोदी के नाम का डंका बजाने वाला है। महाराष्ट्र में बीजेपी को करीब एक सौ चौबीस सीटें मिलने का अनुमान है, तो बीजेपी से गठबंधन टूटने के बाद अकेले चुनाव लड़ रही शिवसेना को लगता है कि इकहत्तर सीटों पर संतोष करना पड़ेगा। कांग्रेस इस बात से खुश हो सकती है कि जिस एन सी पी ने मुंह फुलाकर हाथ छुड़ाया था उससे वो ज्यादा सीटें ला सकती है। कांग्रेस को पैंतीस जबकि एन सी पी को उनतीस सीटें मिलने का अनुमान है। थोड़ा घाटा तो राज ठाकरे की एम एन एस को भी हो सकता है, जिसे सात सीटें मिलने का अनुमान है, जबकि अन्य दलों और निर्दलीयों को बाईस सीटें मिल सकती हैं। हालांकि एग्जिट पोल में बीजेपी बहुमत के आंकड़े से थोड़ी दूरी पर ठिठकती दिख रही है, लेकिन जिस राज्य में वो हमेशा से शिवसेना की जूनियर पार्टनर रही, वहां सत्ता की चौखट पर पहुंचती नजर आ रही है। दूसरी तरफ Haryana में भी पार्टी के लिए अच्छे दिन दिख रहे हैं। कुछ एग्जिट पोल बता रहे हैं कि बीजेपी को बहुमत मिल जाएगा, तो कुछ के मुताबिक वो बहुमत की दहलीज पर होगी।
न्यूज चौबीस टुडेज चाणक्य के मुताबिक Haryana में बीजेपी को करीब बावन सीटें मिलने के आसार हैं। अगर ऐसा हुआ तो बीजेपी अपने दम पर सरकार बनाएगी। वहीं एबीपी न्यूज नीलसन के मुताबिक Haryana में बीजेपी को छियालीस सीटें मिलने की उम्मीद है, जबकि टाइम्स now C voter के मुताबिक Haryana में बीजेपी सैंतीस सीटें पा सकती है, यानी बहुमत से कम। लोकसभा में मोदी ने अपने दमखम पर बीजेपी को बहुमत दिला दिया था। अगर एग्जिट पोल के रुझान सही दिशा में जा रहे हैं तो बीजेपी के लिए यह सोने पे सुहागा होगा। वो गदगद हो सकती है कि बस मोदी नाम के असर ने उसे दो राज्यों में सबसे बड़ी पार्टी बनवा दिया। Aajtak ब्यूरो।
वाकई ये परीक्षा Narendra Modi को नहीं देनी थी, प्रधानमंत्री मोदी को नहीं देनी थी। और मोदी चाहते थे कि ज्यादा से ज्यादा वो पंद्रह रैलियां करें, लेकिन बीजेपी के अध्यक्ष अमित शाह ने कहा दरअसल ये एक ऐसी चुनौती है जिसमें बेड़ा पार आप ही लगा सकते हैं। और उसी के बाद तय हुआ कि सिर्फ और सिर्फ प्रधानमंत्री मोदी की रैली। कुल चौंतीस रैलियां हुई, ऐसी ऐसी जगहों पर रैलियां हुई जिससे लगा कि कोई मुख्यमंत्री अपने राज्य में चुनाव प्रचार करने निकला है, लेकिन इन सब से हौसला पस्त विपक्ष का हो गया और हौसला अफजाई बीजेपी की हो गई।
महाराष्ट्र में पूर्ण बहुमत के साथ भाजपा की सरकार बनेगी।
चुनाव महाराष्ट्र का, चुनाव Haryana का। कहने को ये चुनाव विधानसभा के थे, लेकिन नजरें इस देश के सबसे बड़े नेता पर गड़ी थी।
ये भाई भतीजावाद से बाहर निकालिए, ये परिवारवाद से बाहर निकालिए।
सच तो यह है कि दो राज्यों के विधानसभा चुनाव में बीजेपी की तरफ से कोई सबसे बड़ा प्रचारक था तो वो थे Narendra Modi, प्रधानमंत्री Narendra Modi.
मैं मानता हूं कि विराट जनसागर दूसरी आजादी की लड़ाई लड़ रहा है, उसे यहां चाचा भतीजे से आजादी चाहिए।
नरेंद्र भाई तुम आगे बढ़ो।
लोकसभा चुनाव में मिली बंपर जीत के बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi देश के कामकाज में मशगूल हो गए थे। इसीलिए उस दौरान ये कयास लगाए जा रहे थे कि विधानसभा चुनाव में मोदी कितना प्रचार करेंगे। लेकिन माहौल तो यही बन गया कि सूबे के बीजेपी नेताओं को लोग भूल गए, याद रहे तो बस मोदी।
राज्यों में भी उनकी सरकार, केंद्र में भी उनकी सरकार, साठ साल तक एक चक्री राज किया इन्होंने, एक चक्री।
और आज साठ दिन का मेरा हिसाब मांग रहे हैं। पहले साठ साल का हिसाब तो दो।
दशहरे की अगली सुबह यानी चार अक्टूबर को प्रधानमंत्री Narendra Modi चुनावी रैलियों के लिए निकल पड़े। फिर तो अगले दस दिनों तक वो लगातार चलते रहे, बोलते रहे। मोदी ने महाराष्ट्र में कुल चौबीस रैलियां की, जबकि हरियाणा में दस रैलियां। एक तरफ देश चलाने की जद्दोजहद, दूसरी तरफ सूबों में सरकार बनाने का संघर्ष। मोदी ने दोनों मोर्चों पर अपनी भूमिका निभाई।
घोटाले ही घोटाले से बड़ा घोटाला, फिर उससे बड़ा घोटाला, फिर उससे बड़ा घोटाला, फिर घोटाले में भी घोटाला।
कभी दहाड़ा
ये घोटालों के घोटालों के घोटालों की सरकारें चल रही है जी।
तो कभी गला भी बैठ गया,
उसके लिए बयानबाजी कर रही है।
लेकिन हौसले और उम्मीदों को बैठने नहीं दिया।
ये समय बयानबाजी की बोली का नहीं, समय जवान की गोली का है।
तो मेरी शिकायत भी है, पर उनकी में बहुत कार्यकर्ताओं का परिश्रम,
विपक्ष ने सवाल उठाया कि मोदी प्रधानमंत्री की कुर्सी पर आसीन होकर भी इतना चुनाव प्रचार क्यों कर रहे हैं। उन्होंने भी सवाल उठाए जो कल तक बीजेपी के बगलगीर थे।
जनता का प्रेम।
अब जवाब बीजेपी की तरफ से आया है।
भाइयों बहनों,
ये तो मोदी जी इतनी रैलियां क्यों कर रहे हैं, ये तो मुझे हंसी आती कभी कभी। ये ऐसा पूछने जैसा है कि सचिन तेंदुलकर रन इतने क्यों बना रहा है। अब ये तो जो बना सकता है वही बनाएगा।
इतिहास की धारा कहां से कहां जुड़ जाती है। बीजेपी के लिए मोदी क्रिकेट के भगवान माने जाने वाले सचिन तेंदुलकर की तरह बन गए। सचिन लगातार पच्चीस साल तक रन बनाते रहे। तेरह साल से मोदी भी सियासत की चुनावी क्रीज पर डटे हुए हैं। मोदी की अगुवाई में बीजेपी ने गुजरात में जीत की हैट्रिक लगाई दो हज़ार दो, दो हज़ार सात और दो हज़ार बारह में। इसके बाद देश जीतने की चुनौती आई तो दो हज़ार चौदह में वो भी दिखा दिया। अब महाराष्ट्र और हरियाणा के नतीजे उन्नीस अक्टूबर को तय करेंगे कि मोदी का विजय रथ कहां पहुंचता है। फिलहाल तो मोदी के नाम पर अपनी राजनीति की दुहाई देने वाले ये मानकर चल रहे हैं कि जमकर लड़े हैं, मोदी के नाम पर लड़े हैं और लड़े हैं तो जीतेंगे भी पूरी ठसक के साथ।
देश के सवा सौ करोड़ नागरिकों के कारण बज रहा है।
मोदी जी की लहर आज भी है, हमेशा थी, हमेशा रहेगी, क्योंकि सच्चे, ईमानदार और मेहनती प्रधानमंत्री।
चार बार चार बार उन्होंने प्याज की निर्यात पर रोक लगा दी थी।
अपने वादों की कलम से मोदी ने लोकसभा के बाद दो राज्यों की विधानसभा चुनाव का भी इम्तिहान दे दिया है। नतीजा बताने वालों की राय भी ई वी एम में बंद हो गई है। उन्नीस अक्टूबर को पता चलेगा कि जनता ने क्या फैसला सुनाया है, मोदी पास हुए या फेल।
छत्रपति शिवाजी महाराज की, छत्रपति शिवाजी महाराज की।
चंडीगढ़ में सत्येंद्र चौहान के साथ साहिल जोशी, मुंबई, aajtak.
भारत माता की।
दरअसल ये चुनाव Maharashtra और Haryana का मोदी वर्सेस ऑल की दिशा में चला गया, क्योंकि ध्यान दीजिए तो चाहे वो एन सी पी हो या कांग्रेस हो, मोदी ने हर किसी पर निशाना साधा, चौटाला को घोटाला के दायरे में खड़ा कर दिया और इन सब के बीच तमाम राजनीतिक दल मोदी के खिलाफ एकजुट होते चले गए। और शायद यही वजह है राजनीति के केंद्र में Narendra Modi खड़े थे और वह चक्रव्यूह को भेद सकते थे और भेद दिया भी। एग्जिट पोल ने तो यही दिखा दिया।
Maharashtra के दुखों को दूर करने के लिए
Maharashtra में शिवसेना से पच्चीस साल पुराना रिश्ता तोड़कर मोदी ने अकेले मोर्चा संभाला, लेकिन पहली रैली में ना तो बाला साहब ठाकरे के खिलाफ कुछ बोले और ना ही शिवसेना पर निशाना साधा। लोगों ने चुप्पी पर सवाल खड़े किए तो दूसरी रैली में ऐलान कर दिया कि वो बाला साहब का बेहद सम्मान करते हैं, लिहाजा शिवसेना के खिलाफ कुछ नहीं बोलेंगे।
मैंने तय किया है कि बाला साहब की गैर मौजूदगी का ये पहला चुनाव है, Maharashtra का पहला चुनाव है, और इसलिए मैं बाला साहब के प्रति अपनी श्रद्धा और आदर को व्यक्त करने के लिए शिवसेना के खिलाफ एक शब्द भी नहीं बोलूंगा।
मोदी ने बड़ा दांव खेला, शिवसेना तिलमिलाई और सामना में लिखा कि बाला साहब का सम्मान करते हैं तो गठबंधन तोड़ते वक्त उनकी याद क्यों नहीं आई। यानी शिवसेना पर अब यह साबित करने की मजबूरी थी कि गठबंधन बीजेपी ने तोड़ा।
सारे लोग लड़ रहे थे, हम भी लड़े, नरेंद्र भाई के लिए लड़े और वोट भी दिया, प्रचार भी किया, लेकिन जब जरूरत थी तो उनको सेना साथ चाहिए थी, अब जरूरत नहीं रही ऐसा उनको लग रहा है तो उन्होंने साथ छोड़ दिया।
आपका यूज किया, मतलब आपका यूज किया पूरा।
यूज किया।
फिर शिवसेना ने सामना में मोदी के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी भी की। मोदी के लिए चायवाला की जगह आम आदमी जुमले का इस्तेमाल किया।
मैंने यही कहा कि जो सामान्य आम आदमी वो सबसे ताकतवर होता है, और उन्होंने ही जब नरेंद्र भाई स्वयं चुनाव लड़ रहे थे तो उन्होंने कहा अपनी पहचान, उन्होंने कहा कि मैं एक चाय वाला हूँ, तो एक ऐसी सामान्य व्यक्ति भी आज प्रधानमंत्री बन सकती है, बना सकते हैं लोग, तो यही अपने सामान्य आदमी की ताकत है।
लेकिन बीजेपी तब बिफर पड़ी जब शिवसेना ने मोदी के बारे में अपमानजनक टिप्पणी कर दी।
सामना के कारण है और सामना के ट्रेल के कारण ही बीजेपी और रिलेशन बीजेपी और शिवसेना का रिलेशनशिप बिगड़ा हुआ है और इसके लिए निश्चित रूप से शिवसेना ने इसका विचार करना चाहिए कि दूसरे अपने साथी का लगातार अपमान करना, उनके नेताओं का अपमान करना और हम लाचार बनकर इनके पीछे रहेंगे, ऐसी बीजेपी चलेगी नहीं, ऐसा हमको चलने की आवश्यकता भी नहीं है।
मोदी शिवसेना के खिलाफ कुछ नहीं बोलने का ऐलान कर चुके थे। बीजेपी ने भी नर्म रुख अपना रखा था, लेकिन शिवसेना लगातार हमले कर रही थी। शिवसेना ने मोदी की तुलना उस अफजल खान से कर दी जिसने शिवाजी को धोखे से मारने की कोशिश की थी।
इस सारे लोग अफजल खान के वक्त, मतलब शिवाजी महाराज जी के वक्त, बहुत ही वो जो फौज थी उनके पास क्या नहीं था, सैनिक थे, हाथी थे, घोड़े थे, तोपखाना था, सब था। और ये जो केंद्र सरकार है उनको तो हमने देश सौंपा है, तो वो छोड़कर वो अगर राज्य की स्टेट इलेक्शन में आ जाए तो वो गलत बात।
शिवसेना मोदी पर वार पर वार करती रही, लेकिन प्रधानमंत्री जनता को यह जताते रहे कि उनके असली दुश्मन कांग्रेस और एन सी पी हैं।
लेकिन पंद्रह साल में जिस प्रकार की सरकार आपको मिली और जिस प्रकार से लूट चलाई।
Haryana में बीजेपी का दांव Maharashtra जैसा ही रहा। मोदी दनादन रैलियां करते रहे और सहयोगी रहे कुलदीप बिश्नोई पर निशाना साधने से बचते रहे, लेकिन कांग्रेस और I N L D पर जमकर हमला बोला।
जो चुनावी वादे किए थे उसे पूरे करने के लिए क्या कोई कदम उठाए हैं? क्या महंगाई कम हुई? क्या गरीब की दो वक्त की रोटी सस्ती हुई? क्या युवाओं को कोई रोजगार मिला है?
दरअसल बीजेपी की रणनीति यही थी कि पूरी लड़ाई को मोदी बनाम दूसरों में तब्दील कर दिया जाए, ताकि दूसरी पार्टियां स्थानीय मुद्दों से हटकर सिर्फ और सिर्फ मोदी पर निशाना साधें। हुआ भी यही, मोदी अपनी बात कहते रहे, दूसरी पार्टियां मोदी को निशाना बनाने में उलझी रही। Aajtak ब्यूरो।